ग्यारा दिन सिर्फ एक चमच दूद में मिला कर खालो, सो साल तक सुगरो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा, कमजोर आंखे, एनिंद्रा और ये दिल की बिमारियां आपको कभी नहीं होंगे, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की इस व्रियो में हम आपको एक ऐसे चमत कारी नुस्खे का सिर्फ लगातार 11 दिन तक सेवन कर लेते हैं, वैसे आपको सेवन तो उसका लगातार एक महीने तक करना है, लेकिन 11 दिन से ही आपको अपने सरीर में चमत कारी बदलाओ महसूस होंगी, और दोस्तो जिन बीमारियों ने आपके सरीर को जकड रखा था, व दोस्तो आज की इस वीडियो की जो मुख्य समगरी हैं, वो है दोस्तो अलसी, और दोस्तो अलसी के फाइदे को नहीं जानता, अलसी ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर है, दोस्तो जो आपके सरीर के हर परकार के दर्द को, हर परकार के रोग को दूर करने की समता रखती ह और आपके सरीर को बिलकुल निरोगी बनाने की समता रखती हैं, आपको हर अत्रह की बीमारी से बचाने की समता रखती हैं, दोस्तो अलसी का सेवन, यदि आप हर रोज करेंगे, तब आपको इसके चमतकारी रिजल्ट दिखाए देंगे, तो चलिए, पहले आपको बताते ह इस LC के 7 से होने वाले फाइदों के बारे में कि यदि आप इस नुस्खे को लगातार लेंगे तो इस से आपके सरीर में होगा क्या उसके बाद बताएंगे कि आपने इस नुस्खे का परयोग करना कैसे है दोश्तो यदि आपको diabetes की बीमारी है और आप अपने इस सुखर के लेवल को कंट्रोल में रखना चाहते हैं और इस diabetes की बीमारी के जो भी complication है आप उन सब से भी बचे रहना चाहते हैं तब दोश्तो आप हर रोज इस नुस्खे का लगातार 7 कीजे और दोश्तो इससे आपको चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे जो diabetes की बीमारी के करण हमारे सरीर में कमजोरी आ जाती है वो कमजोरी आपकी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी दोश्तो इस diabetes की बीमारी के जो भी complication है आप उन सब से बचे रहेंगे और आपका सुगर लेवल भी हमीसा कंट्रोल में बना रहेगा दोश्तो यदि आपको बैड कोलोस्टोल की समस्या है और आपके सरीर का खून गारा है या खून की कमी है आपके सरीर देंगे या आपको बैड कोलोस्टोल की समस्या है तो दोस्तों ये इनी सभी समस्याओं का इलाज है दोस्तों ये आपके सिरी से bad cholesterol को सही करने का काम तरी ये आपके सिरी में अच्छे cholesterol की मातरा को बढ़ाएगी bad cholesterol की मातरा को कम करेगी जिससे कि ना तो आपको कभी blockage का सामना करना बढ़ेगा ना तो ये heart blockage होगी और ना ही आपको heart attack का सामना करना बढ़ेगा इसके लवा आपके सिरी की सभी तरहें की नसों की blockage को खोलने की समतावी इस नुस्खे के अंदर है जिसे आप इस blockage और heart attack से हमेशा के लिए बचे रहेंगे दोश्टो ये नुस्खा आपके सिरी में खून की कमी का इलाज करता है खून की गंदगी को साथ करता है और खून के गाड़ा होने की समस्या से भी आपको बचाता है आपके सिरी के खून को पतला करने का काम करता है जिससे आप बहुत रहें की बीमारियों से बचे रहते हैं आपको दिल की बीमारियों से बचा कर रखता है दोस्तों आपके पाचन को मजबूत करता है जिससे कि आपको कभी कबज गैस और एसडिटी की समस्यार नहीं होती और दोस्तों ये कबज, गैस और एस्डिटी हमारे सरीर की 72 रहें की बीमारियों का कान बनती है यनि आपको इन 72 रहें की बीमारियों से बचा करकता है दोस्तों आपके मुटापे को कम करने का काम करता है जिससे कि आपको इस मुटापिक एकन जो हमारे सरीर बीमारियों का खर बन जाता है उससे आप हमेशा बच रहते हैं इतना चमतकारी है इस नुस्खे का सेवन दोस्तो यदि आपकी आँखों के रोजनी कंचोर है और आप अपनी आँखों के रोजनी को बढ़ाना चाहते हैं दोस्तो तब भी आप इस नुस्खे का सेवन दीजिए या आपको एनिंद्रा की बिमारी है और आप एनिंद्रा की बिमारी से छुटकारा पाना चाहते हैं ताकि आपको प्रॉपर निंदाए और आपका स्रीर बिमारीों का घर बने से बचाए या आपके स्रीर की हड़ियां कमजोर है या आपको जोरों या घुटने के दर्द के सम से दोस्तों तब भी यह नुश्खा आपके लिए वरतान है दोस्तों इस नुश्खे को बताने से पहले यह आपको बताना चाहता हूं कि यहीं आपको किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना, चाहते हैं तो इस वीडियों में जो तो एक चमच अलसी के बीज का बावकर एग लास दूद में मिलाकर उपर से मिस्री डालकर उस दूद का हरो सेवन किजिए बिना च्छाने और दोस्तो यदि आप ऐसा सेवन करेंगे इस तरीके से सेवन करेंगे तब आपका पूरा सरीर निरोगी बन जाएगा और आपको इस अलसी के खाने के पूरे फाइदे मिलेंगे दोस्तो अलसी के फाइदे तो बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन ये नहीं जानते कि अलसी को सही तरीके से कैसे खाया जाए जिससे कि आपको पूरा फाइदान ले और इज़दिया पालसी का सेवन इस तरीके से करेंगे तब आपको इससे पूरे फाइदे मिलेंगे और आपका पूरा सरेर बिलकुल निरोगी बन जाएगा तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जूरू कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों